नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Jilit Official में। दोस्तों आज के इस episode में हम बात करने वाले हैं तीन मुद्दों के बारे में। मुद्दे कुछ इस तरह से होंगे कि भारतीय रेल की जो गाड़ियां हैं वो कब तक सारी गाड़ियां वापस पटरियों पर आपको मिलने वाली है, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरा जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जी हाँ दोस्तों, नोटबंदी से जुड़ी हुई एक खबर आ रही है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, जो कि मतलब भाई काफ़ी साल गुजर चुके हैं, अब इस बारे में क्यों बात उठ रहा है, क्या वापस से नोटबंदी होने वाला है, क्या होने वाला है, आगे आज के इस episode में बात करेंगे। और एक खबर आपने सुना या देखा जरूर होगा कि भारत सरकार की नियंत्रण जो है वो हमारी फ़ोन पर होने वाली है, यानी कि आप किससे क्या चैट कर रहे हो, किससे क्या बात कर रहे हो, किसको क्या मैसेज कर रहे हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो या तो फिर आप नॉर्मल कॉल हो या मैसेज हो, हर किसी पर नज़र भारत सरकार रखने वाली है। हर एक जानकारी, सही जानकारी आज आपको इस episode में मिलने वाली है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि इसी तरह हर रोज एक नई जानकारी आप तक सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। शुरू करते हैं भारतीय रेल से। तो दोस्तों आपको पता ही होगा, पिछले लॉकडाउन में, पिछले साल के लॉकडाउन में गाड़ियों को पूरी तरह से बंद कर दिया गया था, जो कि इस साल आपको देखने को नहीं मिला। इस साल गाड़ियां जो है ज़रूरत के हिसाब से पटरियों पर हैं, यानी कि जो जिन रूट्स पर लोग कम ट्रेवल कर रहे हैं उन रूट्स में गाड़ियां कम है या फिर गाड़ियां है ही नहीं, तो जिन रूट्स में ज़्यादा डिमांड है उन रूट्स में गाड़ियाँ दी गई। इस लॉकडाउन में भी गाड़ियाँ चल रही है। तो ऐसे में यहाँ पे एक सबसे बड़ा सवाल है कि वापस से गाड़ियाँ कब तक जो है सारे गाड़ियाँ चलने वाली है, तो इस पर आपको मैं कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि ऑफिशियल अपडेट ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारे वेबसाइट्स है या तो फिर अखबार है, वो ये दावा करते हैं, एक मतलब अपना एक एक्सपीरियंस लगा के वो एक डेट देते हैं कि उम्मीद है कि एक महीने के अंदर, दस दिन के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर चलने वाली है। मैं ऐसा कुछ भी आपको नहीं कहूँगा, क्योंकि ऑफिशियल अपडेट जब तक नहीं आता है मैं नहीं कहता हूँ। हाँ, अंदाज़ा मैं भी लगा रहा हूँ कि बहुत जल्दी गाड़ियाँ वापस से, सारे गाड़ियों को वापस से शुरू किया जाएगा, क्योंकि कोरोना के जो मामले हैं वो कम देखने को मिल रहे हैं और इसी तरह जारी रहा तो जाहिर सी बात है गाड़ियाँ वापस से चल जाएगी। सारी गाड़ियों के बारे में आप छोड़ दो, आप बात करो अपना, यानी कि जैसे कि हमें ट्रैवल करनी होती है तो भाई मेरे लिए मेरा गाड़ी है या नहीं वो जानना मेरे लिए ज़रूरी है। सारे गाड़ी चले या नहीं चले उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा गाड़ी है तो भाई बस मेरा सफ़र हो गया, बात ख़त्म। तो ऐसे में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपनी गाड़ी के बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो N T S, national train inquiry system, जिसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में कहा था, आ, उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ आई कार्ड में उस वीडियो को मैं दे रहा हूँ, आप जाके देख सकते हो। तो एन टी एस ये जो है नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम, भारतीय रेल का एक ऐप है क्रिस का। आप यहाँ जाकर आप अपनी गाड़ी के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हो, सही जानकारी ले सकते हो, किसी थर्ड पार्टी में जाने के बजाय आप यहाँ जा सकते हो। ये ऐप जो है आपकी रेल इंक्वायरी का काम करेगी, सारी सुविधाएं आपको यहाँ मिल जाएगी। अब दोस्तों आते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की उस नोटबंदी वाली खबर के बारे में। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत के जितने सारे बैंक हैं उन सभी बैंकों को यह कह दिया है कि नोटबंदी के दौरान जो लोग लाइन में खड़े होकर पैसों को अपना जमा कर रहे थे, यानी कि 500 और 1000 रुपए के नोट जो बंद कर दिए गए थे 8 नवंबर 2016 से जो नोट बंद हुए थे, उसके बाद रिजर्व बैंक के पास जो 15.41 लाख करोड़ रुपए में से सिर्फ वापस आए थे 15.31 लाख करोड़ रुपए। तो ऐसे में रिजर्व बैंक ये मतलब शंका जता रही है कि कुछ लोग जो है अपनी पावर का गलत इस्तेमाल करते हुए यहाँ भी घोटाले को अंजाम दिए हैं। आपको अच्छे से याद होगा उन दिनों कुछ इस कदर लोग लाइन में लगे हुए थे अपने पैसों को जमा करने के लिए। तो ऐसे में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ये कहना है कि ये जो 8 नवंबर 2016 के बाद से कुछ दिन तक का सीसीटीवी फुटेज जो है बैंकों को डिलीट नहीं करना है जब तक आरबीआई की आदेश नहीं आ जाती है। यानी कि दोस्तों जितने दिन पैसों की डिमांड थी उतने दिनों की सीसीटीवी फुटेज को हर एक बैंक का आरबीआई चेक करने वाला है। चेक करने से हो सकता है यहाँ से बैंकों को कुछ जानकारी मिल सके। कुछ ऐसे लोग जो कि बार बार बैंक आना जाना जिनका लगा था तो उनसे ये सवाल जवाब हो सकता है कि आप आखिर क्यों आ रहे, मतलब मेरे हिसाब से, या फिर कुछ और इंक्वायरी हो सकती है, वो घेरे में आ सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ जो है सोशल मीडिया वाली, यानी कि भारत सरकार क्या अब आपके सोशल मीडिया के एक्टिविटी पर नज़र रखने वाली है, यानी कि आप किससे बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो, क्या चैट कर रहे हो, टेक्स्ट किसको कर रहे हो, फ़ोन में कॉल क्या हो रहा है, मतलब किसको हो रहा है, क्या बातें हो रही है, हर एक जानकारी अब भारत सरकार के पास क्या होने वाली है, यानी कि भारत सरकार क्या आपके ऊपर नज़र रखने वाली है। तो इस वायरल मैसेज का पीआईबी फैक्ट चेक ने जांच किया और साफ-साफ आप यहां देख सकते हैं जहां लिखा गया है, एक वायरल मैसेज में दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार द्वारा अब नए संचार नियम के तहत सोशल मीडिया और फोन कॉल की निगरानी रखी जाएगी। यह दावा फर्जी है। भारत सरकार द्वारा ऐसा कोई नियम लागू नहीं किया गया है। ऐसा किसी फर्जी अस्पष्ट सूचना को फॉरवर्ड न करे। यानी कि दोस्तों ये खबर जो है पूरी तरह से गलत है, फेक है। और आपने अक्सर देखा होगा ऐसे मैसेज जो है वायरल होते हैं क्योंकि लोग डर जाते हैं क्या सच में ऐसा होने वाला है, और ये जो है वो जितना हो सकता है लोगों को फॉरवर्ड कर रहे हैं, इसी वजह से ये खबर जो है वायरल हो जाती है और इसको बनाने वाले को इसका सीधा फायदा पहुंचता है। तो ऐसे में ये खबर झूठ है, आपको घबराने की, डरने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। और अगर आपके पास ये मैसेज आता है तो प्लीज़ इसे आगे फॉरवर्ड न करें, बल्कि आप उन लोगों को रिप्लाई में मेरा ये वीडियो भेज सकते हैं या तो फिर आप उनको सच्चाई बता सकते हैं। आज के इस episode में सिर्फ इतना ही। वीडियो आपको अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।